नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। दोस्तों, टैली कंपनी अब टैली के यूजर्स को किसी भी तरीके की दिक्कत में नहीं देखना चाहती है। इसके लिए आपने देखा होगा कि टैली लगातार जो है अपने न्यू रिलीजेस आपको दे रही है और उन न्यू रिलीजेस के अंदर बहुत ही बेहतरीन फीचर्स आपको दे रही है। अगर हम बात करें टैली का latest release Tally Prime 4.0 की, तो उसमें आपको व्हाट्सएप इंटीग्रेशन, एक्सेल फाइल का इंपोर्ट का ऑप्शन, एमआईएस रिपोर्ट को और अच्छा करने के लिए डैशबोर्ड का ऑप्शन, इसके अलावा भी बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स आपको मिले, जैसे कि पेमेंट गेटवे का इंटीग्रेशन, आप क्यूआर कोड को अपने invoice के ऊपर प्रिंट कर सकते हो, आप पार्टी के प्रीवियस बैलेंसेस, करंट बैलेंस को अपने invoice के ऊपर प्रिंट कर सकते हो। बहुत ही बेहतरीन फीचर्स आपको देखने को मिले और बहुत जल्दी जल्दी जो है टैली अपने न्यू रिलीजेस दे रहा है। अभी आपने रिसेंटली देखा कि इनकम टैक्स का एक सेक्शन 43B के अंदर एक नया क्लॉज एच ऐड किया गया है, जिसके अकॉर्डिंगली अगर आपका सप्लायर MSME के अंदर रजिस्टर है और वो एसएमई है, स्मॉल एंड माइक्रो एंटरप्राइजेस है, तो आपको उसका पेमेंट टाइमली कर देना है एज पर MSME एक्ट। अगर आप वो पेमेंट टाइम से नहीं करते हो तो आपका ऑडिटर आपकी परचेज को डिसअलाउ कर देगा और वो आपकी इनकम में ऐड हो जाएगी। जब आप उसका पेमेंट करोगे तभी आप उसको क्लेम कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन के अंदर मिल जाएगा। अब टैली यूजर्स को ये कैसे पता लगे कि हमारा कौन सा सप्लायर MSME में रजिस्टर है, उसकी आउटस्टैंडिंग को कितने दिन हो गए हैं और 31 मार्च को मेरे ऐसे कौन से सप्लायर है जिनको मैंने टाइम से पेमेंट करना है और वो MSME के अंदर रजिस्टर है। तो उसके लिए Tally Prime का नया रिलीज Tally Prime 4.1 अगले ही हफ्ते आपके सामने आने वाला है। मतलब 31 मार्च से पहले आपके सामने Tally Prime का नया रिलीज Tally Prime 4.1 आ जाएगा, जिसके माध्यम से आप MSME की सभी तरीके की रिपोर्ट को निकाल सकते हो, उनका एनालिसिस कर सकते हो। तो आज छोटा सा डेमो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला हूं। बहुत ही प्यारा रिलीज Tally Prime 4.1 आ रहा है, जिसमें आप MSME की सारी रिपोर्ट को निकाल सकते हो। अब MSME के ट्रांजैक्शन के लिए हो सकता है कि मैं MSME में रजिस्टर हूं और हो सकता है मेरे सामने वाली पार्टी MSME में रजिस्टर हो। तो इन दोनों ही तरीके की कंडीशन को देखते हुए Tally Prime जो है 4.1 में दोनों ऑप्शन लेके आ रहा है। नंबर एक कि अगर आप MSME के अंदर रजिस्टर हो खुद, तो आप अपने बायर को कैसे इंटीमेट करोगे कि आप MSME में रजिस्टर हो। नंबर दो, अगर आपका सप्लायर MSME में रजिस्टर है, मतलब आपका लेनदार MSME में रजिस्टर है, तो आप उसकी रिपोर्ट को कैसे निकाल पाओगे। तो पहले बात करेंगे कि अगर आप खुद MSME में रजिस्टर हो तो आपको टैली के किस तरीके की इंफॉर्मेशन उसमें इनपुट डालने हैं और टैली कैसा आउटपुट आपको देने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर हम खुद MSME में रजिस्टर है, अगर हम खुद MSME के अंदर रजिस्टर है तो हमें अपने बायर को इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि भैया हम MSME में रजिस्टर है। वो इन्फॉर्मेशन हम कैसे देंगे। तो सबसे पहले हमें टैली में अपनी कंपनी में आना है और वहां पे हमें ऑल्ट के की को प्रेस करना है, जो कि कंपनी ऑल्ट्रेशन की एक शॉर्टकट की है। ऑल्ट के की को प्रेस करने के बाद आपको कंट्रोल आई की को प्रेस करना है, जो कि मोर डिटेल की शॉर्टकट की है। इसमें अब आपको जो है ऑल्टर कंपनी के अंदर आपको MSME रजिस्ट्रेशन डिटेल का यहाँ पे ऑप्शन मिलने वाला है। इसमें आप क्या करोगे, इसके अंदर आप बताओगे MSME टाइप कि आप माइक्रो हो, स्मॉल हो या मीडियम हो। अपना टाइप बताने के बाद आप अपना MSME number जो है अपनी कंपनी डिटेल्स के अंदर ऐड कर दोगे। इससे होगा क्या, जब आप टैली से कोई भी invoice प्रिंट करोगे तो वहां पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा शो उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर है एंटरप्राइजेस टाइप। ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा F12 की को प्रेस करके। जब आप अपने सेल का invoice, आप अपने टैक्स का invoice जब आप प्रिंट करेंगे तो वहां पे F12 की को प्रेस करोगे और वहां पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा show MSME registration number and MSME type. जैसे आप इसको येस कर दोगे तो अब आपके invoice के ऊपर जो है वो प्रिंट होके आने लग जाएगा आपका MSME number और आपका MSME टाइप। तो ये हो गया नंबर एक बात कि अगर आप खुद MSME के अंदर रजिस्टर हो तो आपकी कौन सी कौन सी डिटेल्स आपको टैली के अंदर चेंजेस करनी है और कैसे अपने बायर को आपको इन्फॉर्मेशन देनी है कि भैया मैं MSME के अंदर रजिस्ट्रेशन हूं और मेरा टाइप क्या है। तो इस तरीके से आपके invoice के ऊपर प्रिंट होके आ जाएगा आपका MSME मतलब उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका MSME टाइप कि आप माइक्रो, स्मॉल हो या मीडियम एंटरप्राइजेस हो। अब बात करते हैं दूसरी कि सप्लायर, जो आपका सप्लायर है उसकी डिटेल्स को आपने कैसे टैली के अंदर अपडेट करना है। जब ये रिलीज आ जाएगा तो मैं आपको इसका और डिटेल का वीडियो दूंगा, अभी मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ में बता रहा हूं सारी चीजें। तो सप्लायर की डिटेल्स को आपको कैसे टैली में अपडेट करना है और क्या-क्या रिपोर्ट आपके सामने आने वाली है। तो सबसे पहले हमें आना है किसी भी पार्टी के लेजर में। लेजर में आप आओगे, मतलब ऑल्ट्रेशन में आओगे, मास्टर लेजर एंड उसका लेजर जब आप ऑल्टर करोगे तो वहां पे आपको F12 की को प्रेस करना है कॉन्फ़िगरेशन की। तो वहां पे अब आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोवाइड MSME रजिस्ट्रेशन डिटेल। ये किसकी डिटेल हम मेंशन करेंगे, हमारे सप्लायर की। पहले हमने किसकी डिटेल बताई थी, अपनी। तो यहाँ पे आप इस ऑप्शन को येस कर दोगे। जैसे आप इस ऑप्शन को येस करोगे तो अब आप जब भी कोई लेजर क्रिएट करेंगे या लेजर को ऑल्टर करेंगे तो ऑल्टर करते समय आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा set alter MSME registration detail. इसको आप येस कर देंगे और आप अपने सप्लायर का MSME number और MSME टाइप आप यहाँ पे उसको बता दोगे। तो ये टैली में आपने इनपुट दे दिया कि मेरा सप्लायर कौन सा MSME के अंदर रजिस्टर है और उसका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है। इसके बाद जब भी आप टैली के अंदर ग्रुप डिटेल निकालोगे, सन्ड्री क्रेडिटर की या अपनी आउटस्टैंडिंग की डिटेल निकालोगे, तो उसमें आपको सारी रिपोर्ट अलग-अलग मिलेगी। और एक और यहाँ पे अच्छी बात है कि अगर आपके नंबर ऑफ सप्लायर बहुत ज़्यादा है तो आप यहाँ पे बल्क में जो है अपडेट कर सकते हो पार्टी डिटेल्स को। आप बल्क में जो है MSME number को अपडेट कर सकते हो, उनके टाइप को अपडेट कर सकते हो। ये पूरी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। आप ग्रुप ऑल्टरेशन में जाओगे और वहां पे आप उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर और उनके टाइप को एक साथ ही जो है बल्क में बहुत सारे अपने सप्लायर्स को अपडेट कर सकते हो। इसके बाद जब भी आप रिपोर्ट निकालोगे, अपनी आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट जब भी आप निकालोगे तो उसमें आपको मल्टीपल फिल्टर के ऑप्शन मिलने वाले हैं Tally Prime 4.1 के अंदर। जैसे कि वहां पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रिपोर्ट टाइप के अंदर, आप जब कंट्रोल बी की को प्रेस करोगे, बी फॉर बॉय वाला, तो वहां पे आपको आउटस्टैंडिंग में एक फिल्टर मिलेगा कि आप सारी पार्टी की आउटस्टैंडिंग देखना चाहते हो या केवल माइक्रो एंड स्मॉल पार्टीज की आउटस्टैंडिंग देखना चाहते हो। बहुत ही कमाल का फिल्टर जो है Tally Prime 4.1 में आपको देखने को मिलेगा। आप अपनी आउटस्टैंडिंग के अंदर control B, B for boy वाली की को प्रेस करके वहां पे आपको आउटस्टैंडिंग के अंदर दो तरीके की आउटस्टैंडिंग देखने को मिलेगी, एक तो ऑल पार्टीज की और दूसरा माइक्रो एंड स्मॉल पार्टीज की। केवल अगर आप आउटस्टैंडिंग देखना चाहते हो तो आप आउटस्टैंडिंग को ही बाइफरकेट सकते हो, कर सकते हो सभी पार्टी की आउटस्टैंडिंग या केवल MSME के अंदर, जो कि मैंने डिटेल डाली थी, आधार नंबर उनके उद्यम आधार नंबर उद्यम टाइप जो मैंने बताया था, उसके अकॉर्डिंगली टैली आपको फिल्टर करके दे देगी MSME की केवल आउटस्टैंडिंग। और ये आउटस्टैंडिंग निकालने के बाद आप यहाँ पे मल्टीपल फिल्टर के ऑप्शन आपको मिलने वाले हैं, जैसे कि आप टाइप ऑफ बिल के अंदर पेंडिंग बिल, ओवरड्यू बिल या जो बिल आपके अभी ड्यू होने हैं तो यहाँ पे आप डेज बता के उनको निकाल सकते हो। जैसे मान लो इकतीस मार्च आपका समाप्त हो रहा है और आप वहाँ पे एफ जो है इस तरीके के फिल्टर को लगा के आप ये पता कर सकते हो कि मेरे अपकमिंग डेज के अंदर कौन से MSME की ऐसी पार्टीज है जिनकी आउटस्टैंडिंग ड्यू होने वाली है अगले दस दिन के अंदर या अगले पंद्रह दिन के अंदर। इसके अलावा एक और बहुत कमाल का, कमाल का फीचर आपको यहाँ पे मिलने वाला है। यहाँ पे जैसा कि आपको पता है कि सेक्शन 43 बी क्लॉज एच के अंदर और जो MSME का एक्ट है 2006 के अकॉर्डिंगली अगर आपके और आपके सप्लायर के बीच कोई एग्रीमेंट है तो मैक्सिमम आपको 45 डेज मिलते हैं और अगर कोई एग्रीमेंट नहीं है तो आपको 15 दिन का समय मिलता है। तो इस तरीके का फिल्टर भी टैली ने यहाँ पे दिया है, number of credit days allowed for micro and small party. Medium के ऊपर ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है, इसलिए उसकी बात टैली ने नहीं की है। तो अगर कोई एग्रीमेंट है तो आप 45 दिन, अगर कोई एग्रीमेंट नहीं है तो 15 दिन। तो इस तरीके का फिल्टर लगा के भी आप बहुत ही अच्छी रिपोर्ट निकाल सकते हो। सो, बहुत ही कमाल का नया रिलीज Tally Prime 4.1 आपके सामने आने वाला है, जिसमें MSME का आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिलने वाला है। तो बने रहिएगा चैनल पे, जैसे ही रिलीज, रिलीज होगा तभी मैं आपको उसका वीडियो के थ्रू और इसको अच्छे से आपको समझाने का कोशिश करूंगा। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। बने रहिएगा चैनल पे, जैसे Tally Prime का 4.1 का न्यू रिलीज आपके सामने आएगा इसका वीडियो भी आपको जल्दी मिलने वाला है। तो थैंक यू वेरी मच.